Hello warriors, once again you all are warm welcome to my YouTube channel Hinglish Spices. Conjunction series finish करने के बाद आज आप लोग के सामने एक छोटा सा ग्रामर एलिमेंट के साथ आया हूँ। बस कहने को छोटा है लेकिन इसका वर्क और रोल बहुत है। आज अपने स्पीकिंग में एक नया एलिमेंट को ऐड करेंगे और अपने स्पीकिंग को बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और स्मार्ट बनाएंगे। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ यूज़ ऑफ Being की। या आज इस वीडियो में Being के पांच ऐसे यूज देखेंगे, पांच ऐसे इफेक्टिव यूज देखेंगे जो बहुत ज़्यादा रिलेवेंट और यूजफुल हैं और इसको ऐड करेंगे। I think we should not waste our time because once time lost can not be regained. So let's get started. Use of Being में सबसे पहले चलिए मैं आपको ये बता देता हूँ कि Being को अपने ग्रामर और स्पीकिंग पार्ट में किस किस तरह से यूज़ किया जाता है। तो Being को जो तीन तरीके से हमारे स्पीकिंग पार्ट में यूज़ किया जाता है, जो पहला है as a helping verb, second है एज अ Main verb और थर्ड है as a phrasal verb, phrasal verb sorry. तो Being को तीन तरह से यूज़ किया जाता है, as a helping verb, as a Main verb and as a phrasal verb. चलिए एक एक करके इसको देखते हैं। पांच ऐसे यूजेस जो बहुत ज़्यादा रिलेवेंट और मज़ेदार होने वाली है, जिसमें से पहला हमारा जो Being का यूज़ है उसका मीनिंग होता है होने के नाते या होने के वजह से। जो हमें इस सेंस में कुछ बोलना होता है लाइक होने के नाते या फिर होने के वजह से। कभी कभी हम बोलते हैं बड़े भाई होने के नाते, चाचा होने के नाते, पापा होने के नाते, हाँ, तुम्हारा दोस्त होने के वजह से मैं तुम्हें समझा रहा हूँ या कुछ कर रहा हूँ, तो वहाँ पे हम Being का यूज़ करते हैं। आइए चलिए इसको एग्जाम्पल में यूज़ करते हैं और डिटेल में समझते हैं। इसका मीनिंग है होने के नाते या फिर होने के वजह से। First example of Being we can see like being a father I am forbidding you. एक पिता होने के वजह से मैं तुम्हें मना कर रहा हूँ। Being a father I am forbidding you. Forbid, it's a word which means you know मना करना कोई भी चीज़, तो यहाँ पे I N G लग जाएगा, मैं मना कर रहा हूँ। Well moving I to the next example like being a good friend I will not let you go. Being a good friend, एक अच्छा दोस्त होने के नाते मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगा। I will not let you go. Alright, we have already finished the first use like होने के नाते या फिर होने के वजह से। The second use of Being, second use क्या होता है Being का? Being का यूज जो सेकंड है वो as a continuous tense use किया जाता है, चाहे वो प्रेजेंट हो चाहे पास्ट हो, और साथ में ही continuous passive में भी यूज करते हैं। Continuous टेंस चाहे Present continuous हो चाहे Past continuous हो। जैसे Present continuous subject plus is am are plus verb first form then I N G plus object, that's it. If I just talk about the past continuous tense, so वहां पे क्या हो जाएगा, subject plus was were plus verb first form then I N G. तो ये जो Being है, जो सेकेंड यूज है, ये as a, as a, as a Main verb work करेगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे for example he was being honest, he was being honest. Honest means ईमानदार, वह बहुत ईमानदार बन रहा था, बन रहा था, तो यहाँ पे क्या है, Main verb as a work करेगा। So he was being honest, वह ईमानदार बन रहा था। Second example, second example we can see like why are you being a fool, why are you being a fool.
आप फिफ्थ स्ट्रक्चर देखोगे is am are का तो उससे रिलेटेड है, like why are you being a fool, तुम मूर्ख क्यों बन रहे हो। तो यहाँ बनना या होना, ये जो Being है as a main verb work कर रहा है, जो कि Present Continuous Past Continuous में भी यूज होगा। अभी भी लास्ट में मैंने कुछ और भी कहा था कि Continuous passive में भी यूज करते हैं। पास एक्टिव, एक्टिव passive जो वॉइस होता है उसमें Continuous passive जो होता है उसमें Being का यूज होता है। जैसे खाना पकाया जा रहा था, the food was being coocked, the food was being coocked, the food was being coocked. Second example, इसमें हम देख सकते हैं जो है the room is being cleaned, the room is being cleaned, room को साफ किया जा रहा है। Being का दो यूज फिनिश करने के बाद आइए चलिए देखते हैं थर्ड यूज ऑफ Being, जिसका मीनिंग होता है होना या फिर badalna। Let's come to understand with examples. जैसे जब भी कोई चीज़ होना या बनना वहाँ बात आती है तो वहाँ पे भी हम Being का यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि वह बहुत ज़्यादा मीन्स परेशान हो रहा था या चिंतित हो रहा था, like he was being anxious, he was being anxious, वह बहुत ज़्यादा चिंतित हो रहा था, बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा था। Next example we can also see he is being sad, he is being sad, वह दुखी हो रहा है, he is Being sad, वह दुखी हो रहा है। वह खुश हो रहा है, he is being happy, he is being happy, वह खुश हो रहा है। That's it. Being का फोर्थ यूज देखते हैं। Let's come to understand the fourth use of Being. Being को हम और कहाँ यूज करते हैं, लाइक like कुछ हो जाने पर। जब भी हम ऐसे बात बोलते हैं लाइक कुछ हो जाने पर, तो वहाँ पे भी Being का यूज करते हैं। Let's come to understand with examples. Like वह हार जाने पर गाली देने लगा, वह हार जाने पर गाली देने लगा या गाली देना शुरू कर दिया, ठीक है। So being defeated he started abusing, being defeated he started abusing. यहाँ पे हम क्या करेंगे, Being के साथ verb का थर्ड फॉर्म यूज करेंगे and after that he started abusing, या कुछ भी आप वहाँ पे बोल सकते हो। वह हार जाने पर गाली देना शुरू कर दिया, being defeated he started abusing. Next example like being beaten he started fighting. Being beaten मतलब पिट जाने पर, कुछ हो जाने पर मतलब पिट जाने पर। यहाँ पे जो Being बीटन है इसका मीनिंग है वह पिट जाने पर ही स्टार्टेड फाइटिंग, वह लड़ाई करना शुरू कर दिया। And the last and final use of Being is, last हमारा जो फिफ्थ यूज है जिसे हम कह रहे हैं उसको और कहाँ यूज करते हैं, जिसका मीनिंग होता है रहना। जहाँ रहने का सेंस आए वहाँ पे हम Being का यूज करते हैं। आइए एग्जाम्पल के साथ इसको भी डिटेल में देखते हैं और यहाँ पे Being का हम पूरा फुल यूज फिनिश करते हैं। जैसे I feel good being with you, आपके साथ रह के मुझे बहुत अच्छा लगता है। I feel good being with you, being with you मतलब आपके साथ रहना मुझे बहुत अच्छा लगता है। Now the second and last example of Being, और इसी एग्जाम्पल के साथ अपने वीडियो को हम यहाँ पे फिनिश करेंगे। वो एग्जाम्पल है stop being with him. Stop being with him मतलब उसके साथ रहना बंद करो। जब स्टार्ट स्टॉप में हम लोगों ने देखे थे कि लाइक खेलना बंद करो, स्टॉप प्लेइंग, कूदना बंद करो, स्टॉप जंपिंग, वहाँ से उसी तरह से लाइक उसके साथ रहना बंद करो, क्योंकि यहाँ रहने का सेंस आ रहा है, उसके साथ रहना बंद करो, तो आप ये यूज़ कर सकते हो stop Being with him.
All right, now we have finished the 5 use of being. I hope that you enjoyed very well. Well, thanks for watching and thanks for visiting our channel Hinglish Spices. Bye bye, take care.